ओम शान्ति आज 28 जुलाई 2022 है और जैसे आज मुल्ली में हम सभी ने सुना कि हमें अथक बनना है पढ़ाई में कभी भी ठकना नहीं है पुर्शार्थ में हमेशा आगे बढ़ते रहना है तभी हम कर्माती तवस्था को पा सकते हैं तो ऐसे कर्माती तवस्था को पा चुके ब्रह्मा बाबा के जीवन में भी हमने यही क्वालिटी देखी कि वो हमेशा अथक रहे तो आईए इस विशे पर सुनते हैं आज के अव्यक्त इशारे ब्रम्हा बाबा लास तक भी सधा अलर्ट रहे जरा भी अलबेला पन नहीं देखा लास दिन भी कितना अलर्ट रूप में अपने सेवा का पार्ट बजाया शरीर कमजोर होते भी कैसे अलर्ट होके आधार लेके नहीं बैठे और अलर्ट करके गए तो जितना अलर्ट रहेंगे फॉलो करेंगे अलबेला पन खत्म हो जाएगा इस समय संगम युग अर्थात कल्प के अंत का समय और संगम का भी अंत का समय चल रहा है तो इस अंत के अंत के समय में, अंत के अंत के जनम में हम आत्माओं के पास लक्ष बहुत बढ़ा है विश्व महाराजन बनने का और पूरे विश्व को परिवर्तन करके सत्युक बनाने का ये हमारा संकल्प, ये हमारी प्रतिग्या, ये हमारा कर्तव व्यता भी पूरा हो सकता है जब हम आत्माई alert हो करके अथक बन करके स्वपरिवर्तन और विश्वपरिवर्तन करें स्वपरिवर्तन भी करना देखा जाये तो वास्तव में इतना आसान कार्ण नहीं है इसके लिए हमें चाहिए alertness अर्थात, स्वयम अपने हर एक संकल्प के प्रति alert जैसे ब्रह्मा बाबा का देखा निरंतर सेल्फ चेकिंग तो alert केवल बाबा तन से नहीं थे, वो तो थे ही, लेकिन वो भी result था मन की alertness का मन बाबा का हमेशा attention में था, अपने उपर attention, अपने पुर्शार्थ के उपर attention और सेवा के उपर attention कितनी बड़ी जिम्मेवारी है मेरी, बाबा को ये कभी नहीं भूलता था तो मन जिसका alert रहता है और उमंग उत्सा में रहता है, तन भी उसी प्रकार सहयोग देता है हमने सुना है और बाबा के चरित्रों से हम सभी को पता है इतने आयू होने के उपर भी बाबा हमेशा सीधे बैठते थे राद राद भर जग करके बच्चों को सकाश देते थे हमेशा समय पर मुली चलनी है बाबा की, इसलिए रत को हमेशा तैयार करके ले आते थे तो मन की alertness, तन की alertness इसके लिए ब्रह्माचारी बनने के लिए आज बाबा ने हम सभी को इशारा दिया है तो समय को पहचानते हुए, अपने कर्तवे को पहचानते हुए, अपने लक्षे को हमेशा बुद्धी में रखेंगे तो हम अथक भी बनते जाएंगे, alert भी बनते जाएंगे और कर्माती तवस्था को भी सहज ही पा सकेंगे ओम शान्ती